नमस्कार दोस्तों, RK electronicjharkhand चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हमारे पास पंद्रह इंच का स्पीकर है और आहूजा कंपनी का है, जो कि 500 वाट में है। तो इस स्पीकर में दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने वीडियो बनाया हुआ था जिसका मैग्नेट टूटा था, मैग्नेट इसका आउट हो चुका था। तो पेपर को मैं सही सलामत रखते हुए इसकी मैग्नेट को मैंने फिर से सही जगह पे सेट कर लिया हूँ, ये देख सकते हैं अभी। लेकिन दोस्तों आहूजा की सारी मटेरियल सही सलामत होने के बाद सब कुछ मुझे ठीक लगता है, बशर्ते दोस्तों इसका जो स्पाइडर है ये मुझे पसंद नहीं है। इसकी स्पाइडर बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है। आपका स्पीकर का कॉइल सही रहे फिर भी स्पाइडर ख़राब हो जाती है। यहाँ पे अगर देखेंगे यहाँ पे तो मैंने इसकी जो वॉइस कॉइल है, इसकी जो जली हुई कॉइल थी वो हमने यहाँ से निकाल लिया है। और निकालने के बाद इसकी जो स्पाइडर है कहीं कहीं से ये टूट चुकी है, फट भी चुकी है। तो फिर भी हम एक बार इसे रिपेयर करेंगे। तो इसकी आप मॉडल भी देख सकते हैं, ये आहूजा कंपनी की और एल पंद्रह MB500, यानी कि पाँच सौ वाट की स्पीकर है ये, एट ओम्स। तो दोस्तों इसमें जो हम वॉइस कॉइल लगाएंगे, मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको ये बताऊंगा कि इसमें जो चार इंच के जो वॉइस कॉइल लगी है, पहले दोस्तों हम भी यूज करते थे इसमें निन्यानवे पॉइंट थ्री एम एम की, और इसकी जो मैग्नेट की जो मोटाई है इसी के अनुसार दोस्तों कॉइल सेट होता है। कोई भी स्पीकर का हो मैग्नेट, उसी के अनुसार आपका कॉइल यहाँ पे आपको सेट करना है। लेकिन दोस्तों समय पर और जगह पे अगर आपको सेम चीज़ ना मिले तो फिर आप क्या करेंगे, तो इसके लिए मैं आपको यहाँ पे बिल्कुल क्लियर बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे एक हमने ओरिजिनल आहूजा का जो सेट कंपनी का कॉइल है, ये मैं पहले दूसरा स्पीकर से मैं निकाल के रखा हुआ है, ये दोस्तों ख़राब हो चुका था। और यहाँ पे आप देखेंगे ये दोस्तों ये, ये जो कॉइल है सेम आहूजा का है और ओरिजिनल कॉइल है। तो इसके जगह पे मैं जो कॉइल पहले यूज़ करता था वो भी हम दिखाएंगे, और इस स्पीकर में जो कॉइल हम लगाएंगे वो भी दिखाएंगे, दोनों कॉइल को ही दिखाएंगे। तो यहाँ से जो पहले हम यूज़ करते थे सेम ये कॉइल हम यूज़ करते थे दोस्तों, जो कि निन्यानवे पॉइंट थ्री एम एम की कॉइल है। तो ये कॉइल जो है लगभग 800 वाट से लेकर के 1000 वाट तक के स्पीकर में सेट होती थी, लेकिन हमारा स्पीकर जो है वो केवल 500 वाट की है। और इसकी वाइंडिंग अगर आप देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा है इसकी ओरिजिनल कॉइल के मुकाबले में। तो दोस्तों बहुत सारे भाइयों का कहना था कि ये जो कॉइल जब हम आहूजा कंपनी के स्पीकर में रिप्लेस करते हैं तो आवाज़ जो है बिल्कुल कम जाती है। ये कॉइल लगाने के बाद में आवाज़ कम जाती है, लेकिन अगर आप इसे यूज़ करते हैं तो बेस भी आपकी बढ़ जाएगी, लेकिन ये आपका स्पीकर के साथ मैच नहीं होगा। तो अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो फिर आप भी ये कॉइल लगा सकते हैं। और पहले मैं भी लगाता था, लेकिन अब मैं इस कॉइल को हम यूज़ अब नहीं करता हूँ इस स्पीकर में।
चाहे पी ऑडियो की बाईस छब्बीस हो या फिर आहूजा कंपनी की 500 वाट की स्पीकर हो। तो दोनों स्पीकर का जो कॉइल वाइंडिंग है, दोनों को मैं यहाँ पे आपको नाप के भी दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे, मैं आपको नाखून से दिखा रहा हूँ अभी। तो यहाँ हमने भी इसमें मार्क किया हुआ है और देखेंगे इसमें कितना एक्स्ट्रा वाइंडिंग है, जबकि इसकी जो वायर है ये दोस्तों मोटी गेज में बनी हुई है। तो अगर आप इस कॉइल को अगर लगाएंगे, अगर ज़्यादा अंदर डालेंगे तो फिर हो सकता है आपका मैग्नेट के नीचे सट जाए और फिर आपकी आवाज़ को भी ख़राब कर सकती है। और एक हमारे पास और कॉइल है जो कि आप ये देख सकते हैं, वेंटिलेशन इसमें दिया हुआ है चारों तरफ। तो इसमें जो स्पाइडर का जो हीट होता था इसको उस कॉइल में, दोस्तों इस कॉइल में आपकी स्पाइडर का जो सेफ्टी है वो भी बचेगी। और ये कॉइल जो है निन्यानवे पॉइंट सेवन एम एम की है, आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, ऑडियो टोन कंपनी का है और कॉइल में लिखा भी है 600 वाट। तो कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, इस कॉइल को हमने दो तीन स्पीकर में रिकॉन करके भेजा हुआ है और इसकी जो आवाज़ की क्वालिटी हमने कस्टमर से बात भी किया हूँ, तो कहीं से कोई दिक्कत मुझे नहीं बताया है उसने। बोला कि आवाज़ जो भी है बिल्कुल सेम आवाज़ मिला है मुझे पहले के अपेक्षा। तो एक बार अगर आप इसे ट्राई नहीं किए होंगे तो ऑडियो टोन निन्यानवे पॉइंट सेवन एम एम का दोस्तों आप, आपके मन में ये सवाल होगा कि निन्यानवे पॉइंट थ्री एम एम की कॉइल पहले हम लगा रहे थे जो कि सही तरीके से इसमें सेट हो रही थी, लेकिन अब इसमें हम निन्यानवे पॉइंट सेवन एम एम की लगाएंगे तो फिर ये जो यहाँ पे बाहर में सटने लगेगी। तो ऐसी नहीं दोस्तों, इस कंपनी का जो बाहर का लेयर है यानी कि इस कॉइल का जो लेयर है, वाइंडिंग है, इसके मुकाबले थोड़ी सी ओवर है, यानी कि पॉइंट फोर एम एम के आसपास में एक्स्ट्रा बड़ी साइज में है। तो इसमें उतना जगह भी दिया हुआ है मैग्नेट में, जो कि आपका स्पीकर का कॉइल है बाहर में कहीं नहीं सटेगी। और दोनों का जो वाइंडिंग है आप देख भी सकते हैं कितना कम है, जो भी हमने ये हम यूज़ करेंगे इसमें। इस स्पीकर का, इस कॉइल का अगर आप यूज़ करते हैं तो यहाँ पे आपको मिड और बेस दोनों देखने को मिलेगा, दोनों सुनने को ही मिलेगा। और अगर आप केवल ब्लैक वाली कॉइल को अगर यूज करते हैं तो दोस्तों बेस बढ़ जाएगी, लेकिन आपकी स्पीकर के साथ ये मैच नहीं करेगी। ये ज़बरदस्ती का सेट करना इसे ही बोलते हैं हम, लेकिन नहीं रहने के कारण बहुत सारे लोग सेट करके कस्टमर को दे भी देते हैं। मैंने भी बहुत सारे स्पीकर में लगाया हुआ है, लेकिन मैंने सोचा कि एक बार इसे ही क्यों ना मैं ट्राई करूं। तो मैग्नेट में उतना जगह दिया हुआ है कि आपका स्पीकर का जो कॉइल है बाहर में कहीं नहीं फंसेगी। तो इसे अंदर करने के लिए, कॉइल को सेट करने के लिए हमने पॉइंट फाइव एम एम का एक पेपर लिया हुआ है, बहुत पतला पेपर है ये, जो कि हमने पहले कॉइल के चारों तरफ, मैग्नेट के चारों तरफ हमें डाल लेना है। तो इसे डालने मैं इसलिए डाल रहा हूँ दोस्तों कि बाहर की तरफ पेपर हमें रखना है और कॉइल हम अंदर की ओर रखेंगे। तो मैं यहाँ पे करके दिखाता हूँ ताकि हमारी कॉइल में स्क्रैच ना हो।
तो एक पेपर हम कॉइल के बीचों बीच रखना है, यहाँ पे स्क्रैच नहीं करने के लिए हम पेपर को हम यहाँ पे पहले सेट किया हुआ है। तो आप सोचते होंगे कि इस तरह से हमें कॉइल को लगाना है, तो नहीं, हम इस तरह में नहीं लगाना है, हम बाहर की तरफ हमें सेफ रखना है। इसके लिए आपको कॉइल के बीचों बीच हम पेपर के बीचों बीच हम कॉइल को ही डालेंगे, जैसे मैं डाल रहा हूँ यहाँ पे। तो अगर आप इस तरीके से डालते हैं तो आपका कॉइल में कहीं से स्क्रैच नहीं होगा। और अगर आपने ये तरीका नहीं अपनाया है तो एक बार इसे भी आप लोग आजमा सकते हैं। बहुत ही अच्छा तरीका मैंने निकाला हुआ है और कभी आपकी कॉइल में स्क्रैच वगैरह नहीं होगी। तो वीडियो को दोस्तों आप लोगों को समय निकाल के ज़रूर देखना है और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए और अगर आप चैनल में पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए दोस्तों फटाफट से हम कॉइल को यहाँ पे सेट कर लेते हैं। और दोस्तों जब भी अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं किए होंगे तो दोस्तों आप लोग सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, ताकि हम जो भी वीडियो बनाएंगे उसका सीधा नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी और आप फिर उस वीडियो को भी देख पाएंगे। तो यहाँ से आपको धीरे धीरे चारों तरफ से बराबर बराबर पुश करना है, जो कि मैंने यहाँ पे कॉइल हमारी अंदर जा चुकी है। और कॉइल अंदर जाने के बाद में आपको चा बाहर बाहर जो हमने पेपर यहाँ पे यूज़ किया था, पेपर को हमें यहाँ से निकाल लेना है और फिर हम कॉइल के बीचों बीच अब हम डालेंगे। तो बाहर डालने का मेरा एक ही मकसद था कि कॉइल की जो वाइंडिंग है, जो कॉपर है, वो ख़राब ना हो। ज़बरदस्ती डालने से पेपर और स्पाइडर के बीच में दोस्तों कॉइल जब फंसेगी तो वहाँ पे स्क्रैच हो जाएगी। इसकी सेफ्टी के लिए हमने साइड में पेपर का यूज़ किया था। तो अब हमें क्या करना है कि कॉइल के बीचों बीच हमें पेपर डाल करके टाइट कर देनी है। और यहाँ पे हम दिखाएंगे कि कॉइल हम कितना ऊपर इसमें रखा हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों कम से कम हम लगभग तीस परसेंट जो हिस्सा है वाइंडिंग का वो हमने ऊपर की ओर रखेंगे और सत्तर परसेंट हिस्सा जो है वो हम मैग्नेट के नीचे हमें इन करना है, यानी कि अंदर की ओर रखना है। तो हम फटाफट से आपको यहाँ पे पेपर दे करके टाइट हम कर लेते हैं और आपको मैग्नेट के ऊपर कितना वाइंडिंग हमारी बाहर है वो भी हम कैमरे को सामने करके भी दिखाएंगे। तो हम थोड़ी सी सेट कर लेता हूँ मैं, उसके बाद फिर हम बिल्कुल दिखाएंगे आपको। तो दोस्तों अगर आपको अगर वीडियो अगर पसंद आई हो तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि आप लोगों की तरफ से लाइक बहुत कम मिलते हैं। तो हम कैमरे को यहाँ से सामने करके दिखाते हैं आपको।
और ये देख सकते हैं वाइंडिंग आप अगर दिख रहा हो तो फिर लगभग तीस परसेंट जो है वो मैंने ऊपर की ओर रखा हुआ है और सत्तर प्रतिशत जो है वो मैंने नीचे रखा हुआ है। दोस्तों इस कॉइल में एक फ़ायदा और है कि इसमें जो चारों तरफ वेंटिलेशन दिया हुआ है, इसके वजह से आप देखेंगे Ahuja speakar आप अगर कभी रिपेयर किए होंगे तो उसकी स्पाइडर गर्म होने के बाद सीधा हो जाती है या फिर जल जाती है। तो इस कॉइल में वैसी देखने को आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि इसमें जो वेंटिलेशन दिया हुआ है अंदर बाहर दोनों तरफ एयर जाती है और एयर के कारण जल्दी ख़राब नहीं होगी। तो मैंने इसमें पहली बार कॉइल चेंज हो रहा है इस स्पीकर में। अब जब भी कॉइल ख़राब होगी तो आपको पेपर और स्पाइडर दोनों साथ में चेंज कर देना है, ताकि आपकी जो आवाज़ है बिल्कुल पहले जैसी बनी रहे। तो आहूजा कंपनी का स्पीकर में बार बार आपको कॉइल चेंज नहीं करना है, एक बार आप एक या दो बार कॉइल चेंज कीजिए, उसके बाद जो है सो फिर पूरा कंप्लीट चेंज कर दीजिए तो ज़्यादा बेहतर होगी। तो यहाँ से हम वीडियो को थोड़ी सी फॉरवर्ड करते हैं दोस्तों, और पूरी पेपर दे करके आपको टाइट कर देना है कॉइल को, ताकि अपनी जगह से ना हिले ये। तो आपको दोस्तों जब भी कॉइल लगाएंगे तो यहाँ पे थोड़ी सी पेपर आपको ज़्यादा लगेगी, क्योंकि ये लगभग पॉइंट फोर एम एम एक्स मतलब बड़ी साइज़ में कॉइल है, लेकिन इस मैग्नेट में इतनी जगह दिया हुआ है कि आपका कॉइल बाहर तरफ से कहीं से भी डिस्टर्ब नहीं होगी और ना ही रगड़ खाएगी। तो एक चैनल हमने और ओपन किया हुआ है जो कि आर के टेक्निकल गाइड के नाम से हमने खोला हुआ है। दोस्तों अगर आपने अभी तक उस चैनल में विजिट नहीं किया है तो उस चैनल का जो लिंक है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम दे देंगे, आप चाहे तो जाके देख सकते हैं और उसे भी आप लोग सपोर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे बोन इसकी जो कॉइल में चारों तरफ हमने पेपर देके टैग कंप्लीट कर लिया हूँ और अब जो मेरा काम यहाँ पे बचा हुआ है इसकी कनेक्शन करने के बाद चारों तरफ बोन टाइट हमें लगाना है और बोन टाइट जब लगाएंगे तो आपको टेस्टिंग करके भी दिखाएंगे। और अगर आपने इस कॉइल को कभी यूज नहीं किया है तो दोस्तों एक बार आप इसे यूज ज़रूर करेंगे और आप लोग कमेंट में बताइएगा कि इसका जो रिज़ल्ट है वो कैसा है, इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। आप जो कॉइल यूज करते थे पहले और इस कॉइल में दोनों में क्या डिफरेंस देखने को मिला, तो मैं आपका कमेंट का इंतज़ार करूंगा। और अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए। तो आपको यहाँ से सोल्डिंग कर लेना है तो ये हमारी सोल्डिंग भी हो चुकी है। और सोल्डिंग करने के बाद में दो जगह पे हमें बोनटाइट लगानी है। एक लगाएंगे हम स्पीकर के ऊपर से, जो कि पेपर और कॉयल के बीच में, और दूसरा दोस्तों स्पाइडर इसका जो छूटा हुआ था नीचे की तरफ भी हमें यूज़ करना है यहाँ पे। तो सबसे पहला जो बोनटाइट हम यूज़ करेंगे कॉयल और पेपर के बीच में हमें यूज़ करना है। तो ये हमने मिला लिया है और मिलाने के बाद चारों तरफ आपको बराबर बराबर लगा देना है। तो बहुत ही इसका जो परफॉर्मेंस है बहुत ही अच्छा है, मुझे देखने को मिला है। मैंने इसे पहले यूज कर चुका हूँ, उसके बाद ही मैं आप लोगों के बीच में ये बता रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं पहली बार इस कॉयल को यूज़ किया है। अगर दोस्तों ये जो कॉयल है आप पी ऑडियो बाईस छब्बीस में अगर लगाएंगे तो उसमें थोड़ी सी बाहर बाहर कॉयल में रगड़ खाती है, तो उसमें आपको यूज़ नहीं करना है। और अगर इसकी जो ओरिजिनल कॉयल है तो ओरिजिनल कॉयल के बारे में भी हम बताएंगे, लेकिन सबसे पहले जो मैंने यूज़ किया है इस सेम आवाज़ मुझे मिला है, इसमें कहीं से भी मुझे डिस्टर्ब नहीं मिला, बिल्कुल सेम आवाज़ मिला है। तो चाहे तो आप इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। और सबसे पहले मैं इसे अपने में बिल्कुल कंफर्म हो चुका हूँ। इस कॉयल को लगाने के बाद में इसकी आवाज़ से मैं संतुष्ट हूँ, तभी मैं आप लोगों के बीच में ये बता रहा हूँ। तो दोस्तों बोनटाइट लगाने के बाद स्पीकर को कुछ देर के लिए आपको उल्टा छोड़ देना है ताकि बोनटाइट अंदर की ओर ना जाए। तो यहाँ से इसे लगभग आधा घंटा छोड़ने के बाद हमारा स्पीकर सूख चुका है, ये देख सकते हैं। और अब जो है सो पेपर और स्पाइडर के बीच में जो ज्वाइंट है यहाँ पे हमें फिर से एक बार बोनटेट लगानी है इस जगह पे। तो अभी हम पेपर नहीं निकालेंगे, यहाँ पे जो हमने वाइट पेपर लगाया हुआ है इसे हमें नहीं निकालना है, तो इससे भी हम लगा लेते हैं। तो यहाँ पे हमने बोनटेट लगा करके इसे सूखने के लिए छोड़ दिया था, तो ये कंप्लीट भी हो चुका है दोस्तों। तो उसका वीडियो मैंने नहीं बनाया हुआ है स्पाइडर और पेपर के बीच में बोनटेट डालने के लिए, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है। तो ये बिल्कुल सूख भी सूख भी चुका है। तो जब तक मैं कंफर्म ना हूँ तब तक मैं आप लोगों के बीच में कोई भी वीडियो लेकर के नहीं आता हूँ। और इस कॉयल से मैं पूरी तरीके से संतुष्ट हूँ, आप इसे ट्राई कर सकते हैं। तो इसे आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी घर्षण वगैरह नहीं है, बिल्कुल आराम से स्पीकर हमारी अप डाउन भी हो रही है।
तो एक बार हम इसमें एक छः वोल्ट की बैटरी से हम टेस्ट करेंगे। और अगर आपने इस कॉयल को अगर लगा लिया है तो दोस्तों आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिए। और मन में कोई भी डाउट हो तो भी आप अपनी राय मुझे ज़रूर दें, ताकि मैं भी कुछ मॉडिफाई अपने तरफ से कर सकूं। तो मेरा ये एक्सपीरियंस है, मैं एक्सपीरियंस के आधार पर ये कॉयल मैंने यूज़ किया है। तो ये हमने छः वोल्ट का बैटरी लिया हुआ है और इसी के माध्यम से हम चेक करेंगे अभी। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे बगल में रामनवमी के ऊपर भजन बज रहे थे, जो कि यहाँ पे मैंने साउंड को बिल्कुल बंद कर दिया है, नहीं तो फिर कॉपीराइट का क्लेम आ जाती है इसके लिए। तो स्पीकर हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो इसके ऊपर जो डस्ट कैप हम लगाएंगे, पहले बिल्कुल छोटी वाली यूज़ किया हुआ होता है, छोटी कैप लगी होती है पहले से। तो यहाँ पे हम छोटी सी बड़ी मीडियम साइज़ की यहाँ पे कैप हम इसमें यूज़ करेंगे। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी है ये कमेंट में आप लोग ज़रूर बताना है। और अगर आपने इस कॉयल के जगह पे जो भी हमने यूज़ किया है वो कॉयल अगर आप लगाते हैं तो क्या आपको रिस्पॉन्स मिलता है, ये आप लोग कमेंट आप लोगों को कमेंट में ज़रूर बताना है। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।